english speaking course के दूसरे दिन यानी Day 2 पे आप सभी का स्वागत है। गाइस, बहुत जल्द मैं आपके लिए इंग्लिश कॉन्वर्सेशन और इंग्लिश लिसनिंग की practice exercises on a daily basis लाने वाला हूं, क्योंकि मैं ये जानता हूं कि इंग्लिश बोलने के लिए आपको कॉन्वर्सेशन और लिसनिंग रेगुलर प्रैक्टिस करनी होगी, तभी आप इंग्लिश बोलना सीखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको इंग्लिश के सभी लेटर्स ए से लेके जेड तक जो यहां पर लिखे हुए हैं, ए से लेके जेड तक सभी लेटर्स के phonic sounds को समझना जरूरी है। अभी मैं आपको बताता हूं कि मैं क्या बात कर रहा हूं। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक होमवर्क भी दूंगा। उसमें आप क्या करेंगे, अपनी खुद की आवाज को, अपनी वॉइस को अपने फोन पे रिकॉर्ड करेंगे, मुझे भेजेंगे, मैं चेक करूंगा और आपको फीडबैक भी दूंगा। तो आइए ध्यान से इस वीडियो को देखिए, एक एक चीज को समझिए। सबसे पहले देखिए आपके सामने 26 लेटर्स लिखे हैं ए से लेके जेड तक। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये क्या है तो आप कहेंगे कि ये ए है, ए। लेकिन क्या हर वर्ड में ये ए ही बोला जाता है? नहीं बोला जाता है। इसे कहीं पे अ बोला जाता है, कहीं पे आ का साउंड आता है, कहीं पे ए का साउंड आता है, कहीं पे ए का साउंड आता है, कहीं पे अ का साउंड भी आता है। अभी मैं आपको सब बताने वाला हूं। यही है इसके phonic sounds. कहीं पे अ, कहीं पे आ, कहीं पे ए, कहीं पे ए, ए और ए, कहीं पे ए और कहीं पे ओ। अब आप में से कुछ लोग ये भी सोचेंगे कि मेरे को ये भी पता है, ठीक है, लेकिन मैं गारंटी देता हूं कि आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप ये सोच में पड़ जाएंगे कि बहुत सी चीजें आपके सामने आ गई जो आपको नहीं पता थी। तो इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना है। सबसे पहले देखिए कि जो ए लेटर है इसके ये छह phonic sounds हैं, सिक्स phonic sounds. कहां पर इसका साउंड अ का आता है, जैसे अलोन, अलोन मतलब अकेला। यहां पर जो ए का साउंड है वो क्या आ रहा है, अलोन, अलोन, तो अ का साउंड आ रहा है। अग्री, इसमें भी अग्री, ये एग्री नहीं है, ए का साउंड नहीं है, अ का साउंड है, agree. S T A R T, start मतलब शुरू करना। यहां पर ए का क्या साउंड आ रहा है, आ का साउंड आ रहा है, स्टार्ट, स्टार्ट। और या फिर आफ्टर भी एक ऐसा वर्ड है जिसमें आफ्टर, आ, आ रहा है ना यहां पर, ठीक है। ऐसे ए का देखिए, नेम, कई स्टूडेंट्स, मैंने अक्सर ये नोटिस किया है, नेम की जगह नैम कह देते हैं, नैम। देखिए, आपको कहना है नेम, और कई लोग क्या कहते हैं, name. My name is name. Name नहीं कहना है आपको, क्या कहना है, नेम। यहां पर ए का साउंड आ रहा है, ए। अच्छा, इसके अलावा नेम के अलावा जैसे फेम है, फेम में भी फेम, फैम नहीं, ठीक है, तो ये ए का साउंड है। एंग्री में ए का साउंड है, एंग्री, एंग्री मतलब गुस्सेबाज, ए। या फिर एनिमल, जानवर, यहां पर भी ए का साउंड है, एनिमल। या फिर एप्पल, यहां पर भी ए का साउंड है, ए। अच्छा, ए का साउंड कहां पर है? एक डेयर, डेयर में देखिए डेयर, डेयर, इसका मतलब होता है हिम्मत करना, डेयर मतलब हिम्मत करना। या फिर रेयर, रेयर मतलब जो बहुत मुश्किल से अवेलेबल हो, जो बहुत मुश्किल से अवेलेबल हो, जिसकी मात्रा बहुत रेयर है। अच्छा, ओ का साउंड कहाँ आता है? जैसे टी ए डबल एल, यहां पर ए है लेकिन साउंड क्या आ रहा है? ओ, टॉल या फिर फॉल। तो आपने देखा कि एक लेटर के कितने साउंड हैं? सिक्स phonic sounds हैं। और इसके अलावा मैं एक बात आपसे और कहता हूं, जैसे कोई भी सेंटेंस है, I am a student, अगर कोई आपसे पूछे कि ये क्या है तो आप कहेंगे ये ए है, ए। लेकिन अगर आप इस सेंटेंस को बोलें I am a student, तो आप इसे बोलते कैसे हैं, प्रोनाउंस कैसे करते हैं? अ। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी ये लेटर ए किसी भी सेंटेंस में आता है तो इसका phonic sound क्या होता है? अ। कौन सा साउंड? Phonic sound. इसका phonic sound होता है अ। ठीक हो गया, आगे आपको बहुत कुछ पता लगेगा। तो फिलहाल ए तो हो गया, अब हम मूव करते हैं बी पे। बी का एक ही साउंड होता है ब, बस। जैसे बॉल, ये देखिए ब, या बोल, या डैब। अच्छा, यहां पर मैंने ये दो वर्ड्स लिखे हैं, इसके पीछे भी एक कारण है। देखिए, सबसे पहले इस बात को समझिए कि इनकी pronunciation क्या है। ये है बॉल, बॉ बॉ ल बॉल, ठीक है। बॉल का मतलब होता है गेंद, जिससे आप खेलते हैं, गेंद, ठीक है। और ये जो है ना, ये थोड़ा सा अलग है, बी ओ डब्ल्यू एल, ये होता है बोल।
और मैं ये कह सकता हूँ कि आप में से लगभग दस में से शायद कोई एक ही जानता हो कि ये बोल है और इसके कुछ मीनिंग है, अभी बताता हूँ आपको। पहली बात तो क्या है, इसके दो मीनिंग है। दो मीनिंग क्या क्या है इसके? बोल के दो मतलब है। एक मतलब है इसका कटोरा, कटोरा या कटोरी, जिसमें आप कुछ रखते हैं और खाते हैं, ठीक है। अच्छा, आप में से कई इसे गलत भी प्रोनाउंस करते हैं, कहते हैं बाउल। बाउल नहीं, सही pronunciation है बोल। जैसे हम किसी को कहो बोल, क्या बोलता है बोल, तो ये बोल, ये है इसकी सही pronunciation. और दूसरा मतलब है इसका, दूसरा मतलब क्या है? गेंद फेंकना। जैसे क्रिकेट में गेंद फेंकता है बॉलर, जो बॉलिंग करता है वो गेंद फेंकता है, तो बॉल मतलब तो होता है गेंद, लेकिन गेंद फेंकने को बोल कहते हैं। और इसीलिए अगर मैं आपसे कहूं वो बॉलिंग कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है? बॉलिंग कर रहा है क्या? नहीं, वो बॉलिंग कर रहा है। बो, ही इज बॉलिंग नहीं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, बॉलिंग नहीं, क्या? बॉलिंग। अगर आप अभी गूगल में सर्च करें तो आप ये पाएँगे कि बॉलिंग, बॉलिंग होता है, he is bowling, he is bowling मतलब वो गेंद फेंक रहा है, यानी वो बॉलिंग कर रहा है। तो ये सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए मैं बताया। कुल मिलाकर बी का केवल एक साउंड होता है ब। अब बात करते हैं सी की। सी जो लेटर है इसके दो साउंड होते हैं, एक साउंड है क का और एक साउंड है स का। इसे आप कैसे पहचानेंगे कि अगर किसी वर्ड में सी आया तो उसका साउंड कहां पर क का होगा और कहां पर स का होगा? तो इसके लिए एक छोटा सा रूल अगर मैं कहूं, रूल आप याद रख सकते हैं। जब भी सी के बाद ई आए, आई आए या वाई आए, सी के बाद ई आई या वाई, तो हमेशा उस वर्ड में सी का साउंड होगा स, और इनके अलावा हमेशा साउंड होगा क। एग्जाम्पल देखिए आपके सामने है, सी के बाद ई आया तो ये क्या है? सेंटर। सी के बाद ई आया तो ये क्या है? प्राइस। प्राइस मतलब मूल्य। सी के बाद ई आया, ये है सेंचुरी। सेंचुरी का मतलब होता है शतक। क्रिकेट में सेंचुरी लग जाती है, शतक मार देता है कोई प्लेयर। सी के बाद आई आया, सिटी, यहां पर भी स का साउंड आ रहा है। सी के बाद आई आया, सर्कल।
B I C Y, C के बाद वाई आया, सी के बाद वाई, बाइसिकल, इसे कहते हैं बाइसिकल। बाइसिकल का मतलब होता है साइकिल। हमेशा ध्यान रखिए बाइसिकल ऐसे ही बोला जाता है साइकिल को। और सी के बाद वाई आया, सिलेंडर, जो हमारे घरों में गैस का सिलेंडर होता है वो है ये सिलेंडर। सी के बाद क्या आ रहा है? वाई। तो आप ये समझ गए, जब भी सी के बाद ई आए, आई आए, वाई आए तो हमेशा साउंड आएगा स का और अदरवाइज क का, जैसे कैट, बिल्ली, या control, college, camera, actor, back, इन सभी वर्ड्स में आप देख रहे हैं कि सी है, लेकिन सी के बाद ई, आई या वाई नहीं है। क्या है यहां पर? ए है, ओ है, ओ है, ए है, टी है या फिर के है। तो इन सभी जगहों पर सी की जो pronunciation है, उच्चारण है, वो होगा क। Cat, control, college, camera, actor, back. हो सके तो इन सभी रूल्स के आप नोट्स बनाइए ताकि आप जब चाहें इन्हें रिवाइज कर सकें। अब मूव करते हैं डी पे। डी का साउंड तो हमेशा आता है ड का साउंड, ड। डाउन में ड, अंडर में ड, डॉग में ड, मैड में ड। डाउन मतलब नीचे, अंडर मतलब नीचे, डॉग मतलब कुत्ता, मैड मतलब पागल। लेकिन ई के चार अलग अलग phonic sounds हैं। जब किसी वर्ड में ई आता है तो ये चार अलग अलग तरीकों से प्रोनाउंस किया जाता है। ठीक है, कहां पर ई, छोटे ई की तरह, इंग्लिश, ई, इंग्लिश, इलेवन, इलेवन। अच्छा, यहां पर तीन जगह पे ई आ रहा है, है ना? इलेवन, तो देखो ई, ले, ले, ए, ये वाला ए, और इले वन, वन, अन, अ। तो यहां पर अ का साउंड है, यहां पर ये ए का साउंड है। ठीक है, अच्छा बड़ी ई का साउंड कहां पर है? जैसे ही, हम क्या कहते हैं? ही, तो ह पे बड़ी ई की मात्रा, ही। ये है बी, ये है मीटर, मी, बड़ी ई का साउंड कहां पर आ रहा है? मी, मी, टर, टर। तो यहां पर जो ई का साउंड है, इस वाले ई का साउंड तो टर, अ का साउंड है, इसीलिए मैंने इसको यहां पर भी लिखा है अ का साउंड। ए का साउंड कहां पर है? ए, पेन, ए, ए। ये पेन तो नहीं है ना, पेन, ए तो नहीं है ना, ये क्या है? ए, पेन।
एंटर, ए, ए का साउंड यहां पर, हाँ यहां तो नहीं है ना ये वर्ड। एंटर, टर, यहां पर अ का साउंड है, ये वाला साउंड है यहां पर, लेकिन ए वाला साउंड है यहां पर। और एंजॉय, एंजॉय, कई बार कई लोग मिस्टेक करते हैं, इसे कह देते हैं इंजॉय। ये इंजॉय नहीं है, यहां पर ई का साउंड नहीं है, बल्कि यहां पर कैसा साउंड है, ए का साउंड, एंजॉय। हो सकता है आपको पहले से ना पता हो, तो इस बात को भी आप नोट करिए। तो डी और ई देखा, अब मूव करते हैं एफ पे। एफ का साउंड हमेशा आता है फ, फ, फ का साउंड। फ के साउंड में इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपके ऊपर के टीथ नीचे के लिप्स से कनेक्ट होते हैं। कैसे? फ, फ, फैन, फैंटास्टिक, फ। अच्छा, आप ये सोचोगे कि मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि एक साउंड और होता है फ का, वो तब होता है जब पी के साथ एच लग जाता है। जैसे आपने देखा होगा फोटो, फोन, वो केस अलग है। अभी मैं पी के साउंड में इस बात को बताऊंगा। फिलहाल फ के साउंड में आपके ऊपर के दांत नीचे के होंठ से टच होंगे, फैन, फैन, तो ऐसे फ, फ, ये वाला साउंड होता है। ठीक है, एग्जाम्पल जैसे कि फैन, फिल्म, फ का साउंड आ रहा है, फैंटास्टिक, फ का साउंड आ रहा है। अच्छा, जी का साउंड, जी का जो साउंड है वो या तो कहीं पे आता है ग या कहीं पे आता है ज। तो कहीं पे ग और कहीं पे ज, कहां पर कब क्या आता है, इसमें भी वही वाला कॉन्सेप्ट है जो सी के साथ था। अगर आपको ध्यान हो, अगर जी के बाद ई आया तो भी ज आएगा, आई आया तो भी ज का साउंड आएगा, वाई आया तो भी ज का साउंड आएगा, और इनके अलावा हमेशा जी का ग का साउंड आएगा। ठीक है, तो ग का साउंड जैसे गोवा, ग, गेल, गेल मतलब आंधी या बहुत ज्यादा हवा चलती है, तूफान। एग्रीकल्चर, यहां पर भी ग का साउंड आ रहा है जी का। ठीक है, और ज का साउंड कहां पर देखिए, ई वाले केस में, जी ई एज, उम्र, चेंज, ज का साउंड, जी के बाद आई मैजिक, जिराफ, जी के बाद आई, जिम, जी के बाद वाई, जी के बाद वाई, या फिर एक कंट्री का नाम है, एक देश का नाम है इजिप्ट, ज का साउंड। तो यहां सब पे ज और यहां पर ग। अब मूव करते हैं एच पे। एच का साउंड हमेशा ह का साउंड होता है, किसी भी वर्ड में ह का साउंड, जैसे हेलो, होटल। लेकिन बहुत से ऐसे वर्ड्स हैं जहां पर ये साइलेंट होता है। वैसे साइलेंट वर्ड्स के बारे में एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लेटर्स कई जगह पे कई वर्ड्स में साइलेंट होते हैं। लेकिन फिलहाल सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए आपका इस बात को जानना जरूरी है साइलेंट कहां पर होता है। इसका थोड़ा एक रूल की तरह मैंने लिखा है। बिफोर ओ, ओ से पहले एंड और सी डब्ल्यू आर जी के बाद, after C W R G. अब बिफोर ओ कहा, आपके सामने यहां देखिए तीन वर्ड हैं। आप देख रहे हैं तीनों वर्ड्स में ओ से पहले आ रहा है एच, ये है आवर, यहां पर एच साइलेंट होता है, आवर, आवर मतलब घंटा। ऑनेस्ट, ओ से शुरू हो रहा है साउंड, एच का साउंड नहीं आ रहा है, ऑनेस्ट मतलब ईमानदार। ऑनर, ये भी एच यहां पर साइलेंट है, ऑनर का मतलब होता है सम्मान देना। तो तीनों में ओ से पहले एच आ रहा है और एच यहां पर साइलेंट है। आफ्टर सी, सी के बाद एच आ रहा है। केमिस्ट्री, केमिस्ट्री सब्जेक्ट होता है, एच का यहां पर साउंड ही नहीं है। टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, एच यहां पर साइलेंट है। वाई, यहां पर एच से पहले क्या आ रहा है? डब्ल्यू आ रहा है, यानी आफ्टर डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद आ रहा है एच। वाई, यहां पर एच का साउंड ही नहीं है। वाइट, यहां पर भी साउंड नहीं है। विस्पर, विस्पर मतलब फुसफुसाना, हल्के हल्के करके कुछ बोलना, यहां पर भी एच का साउंड नहीं है। विच, एच का यहां पर साउंड नहीं है, लेकिन ये बात एक जगह पे अप्लाई नहीं होती है। डब्ल्यू एच ओ, हु, इसमें आप देखिए यहां पर तो ऐसा लगता है जैसे डब्ल्यू का ही साउंड नहीं है, हु, एच का साउंड आ रहा है, हु, तो यहां पर यह चीज अप्लाई नहीं होती है। तो एक्सेप्शंस भी होते हैं। अच्छा, यहां पर देखिए राइनोसरस, राइनोसरस में या रिदम में आप देख रहे हैं एच से पहले क्या आ रहा है, आर, यहां पर एच का साउंड ही नहीं है। राइनोसरस, राय, एच नहीं आ रहा है। राइनोसरस का मतलब होता है गैंडा, गेंडा एक जानवर होता है, एक एनिमल होता है, है ना, उसे राइनोसरस कहते हैं। और रिदम का मतलब क्या होता है? लय, ताल, रिदम। तो रिदम में भी देखिए एच आ रहा है, ये एच आ रहा है, लेकिन एच दोनों जगह पर साइलेंट है। रिदम, आर वाई, रिदम। अच्छा, जी, जी के बाद एच आ रहा है। गोस्ट, गोस्ट मतलब क्या होता है? भूत। और कई लोग इसे गलत भी प्रोनाउंस करते हैं, इसे कहते हैं घोस्ट। ये घोस्ट नहीं होता, हमेशा ध्यान रखना है, ये क्या है? गोस्ट।
गोस्ट। और ये इसे दो तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। एक तरीका होता है गैसली। तो आप देख रहे हैं एच का तो साउंड है ही नहीं, ह का तो साउंड ही नहीं है। गैसली, गैसली में तो इनफैक्ट ट का भी साउंड नहीं आ रहा है। तो एक तरीका तो इसे प्रोनाउंस करने का ये होता है, और दूसरा होता है गास्टली, गास्टली। तो एक तरीका है गैसली और एक है गास्टली। और यहां पर गास्टली ट जो है आधा ट है। अच्छा, इसका मतलब होता है भयंकर या डरावना, ठीक है। तो दो तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। जब इसे गास्टली कह रहे हैं तब तो देखो टी साइलेंट नहीं है, लेकिन जब इसे गैसली कह रहे हैं तो टी भी यहां पर साइलेंट है, ठीक है। अच्छा, अब मूव करते हैं आई पे। आई के फोर साउंड्स होते हैं, phonic sounds, आई, आई, ई, अ, ठीक है। आई, आई का साउंड यहां पर आ रहा है, लाइक, ला इक, ला इक, आ ई, लाइक। या फिर हाइड, हाइड मतलब छुपना या छिपाना। आई, आई का साउंड कहां पर आ रहा है देखिए, हायर या फिर एक्सपायर। और मैं आपकी नॉलेज के लिए आपको बता दूं, अगर कहीं पे सेंटेंस लिखा है I am a student, तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा, जब आप इंग्लिश बोलते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया ये ए है, लेकिन एक्चुअल में सेंटेंस में अ है, अ साउंड करता है। उसी तरह से ये आई है, लेकिन जब सेंटेंस में बोला जाए तो आप भी ऐसे ही बोलिएगा, I, I am a student, I, I am a student, ठीक है। ये आपकी नॉलेज के लिए। अच्छा, ई, छोटी ई का साउंड कहां पर आता है देखिए, सिट, आई आ रहा है, सिट। कैसे बोला जाता है इसको? सिट, है ना यहां पर छोटी ई का साउंड। स्टिल, स्टिल में आई का साउंड छोटी ई का है, ठीक हो गया। अच्छा, अ का साउंड कहां पर आ रहा है ये देखिए, फर्स्ट या फिर शर्ट में भी आई का क्या साउंड है, अ का साउंड। तो ये है आई के साउंड। जे का साउंड ज का होता है, जैसे यहां पर है जुलाई, जूनियर, जेलसी। जेलसी का मतलब क्या होता है? ईर्ष्या। जिन स्टूडेंट्स को मीनिंग ना पता हो वो मीनिंग भी नोट करें, क्योंकि हो सकता है कि आप बिल्कुल नए हैं इंग्लिश में तो आपको तो वर्ड का मीनिंग भी नहीं पता, कोई बात नहीं, लेकिन आप इसे नोट कर लीजिए इस तरह से, ठीक है। जेलसी का मतलब होता है ईर्ष्या या जलन।
अच्छा, के का साउंड बहुत ही सिंपल है, क का साउंड होता है, जैसे काइट में आ रहा है क का साउंड, क, काइट, मे क, क का साउंड। बाइक जिसे हम चलाते हैं, बाइक, क का साउंड, ठीक है। एल का साउंड बहुत ही सिंपल, ल का साउंड है इसका, लेवल, ल ल, लेवल। ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट, ल, मेल, ल, प्ले, ल, सिंपल। अब मूव करते हैं एम पे। एम का साउंड तो म का होता है, सिंपल, जैसे मनी, म, मेक, म, ठीक है। एन का साउंड न का साउंड है, जैसे नेवर, नेवर मतलब कभी नहीं, और एंट्री, एंट्री मतलब प्रवेश। अब बात करते हैं ओ की। ओ, अच्छा यहां पर आप एक चीज नोट करेंगे, जैसे ए, ई, आई, ओ और यू, ये फाइव, ये क्या है? वॉवल्स। वॉवल्स यानी कि स्वर। तो इनके जनरली मल्टीपल sounds होते हैं, जबकि कॉन्सोनेंट्स के देखिए एक सिंगल साउंड, कॉन्सोनेंट का एक सिंगल साउंड, तो वॉवल्स के मल्टीपल sounds हैं। अच्छा, ओ के तीन साउंड क्या क्या हैं? ओ, अ और ओ। ओ, अ और ओ, ओ। एग्जाम्पल देखिए, ओ का साउंड आ रहा है ओनली में, ये क्या है? ओनली। इसे आप ओनली नहीं कहना, ओनली। कई स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं, ओनली कहते हैं, only three months, only two months, only नहीं, ओनली। ये है ओ, ओ। इसी तरह से ये है मोर, मो, मोर। अच्छा, यहां पर ओ का साउंड है, अ का साउंड, सन, सन मतलब बेटा, मनी, अ, म, अ का साउंड आ रहा है। यहां पर ओ का साउंड है, ऑप्शन। अच्छा, यहां पर ऑप्शन, यहां पर ये वाला ओ का साउंड कैसा है? अ का साउंड। और ये क्या है? अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी कैसे लिखा जाता है? ओ, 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 परच्यू, परच्यू, निटी, अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी का मतलब अवसर या मौका। तो जिनको नहीं पता था नोट कर लीजिए, pronunciation बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर साउंड है ओ का, तो ओ हो गया। अब मूव करते हैं पी पे। पी पे जाने से पहले ओ का एक साउंड मेरे से मिस हो गया, डबल ओ वाला साउंड। बड़ा इंटरेस्टिंग साउंड है। जब भी डबल ओ आए किसी वर्ड में, उसके दो साउंड जनरली आप देखेंगे। एक होगा छोटे ऊ का, उ, और एक होगा ऊ। कैसे एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं। एक एग्जाम्पल है वुड, ये है वुड, उ उ कैसे लिखा जाता है इसको? वुड, वो ड, तो छोटी ऊ की मात्रा, तो छोटे ऊ का साउंड आता है वुड। बुक में भी छोटे ऊ का साउंड आता है, वुड मतलब लकड़ी, बुक मतलब किताब। और ब्रूम, ऊ कैसे लिखा जाता है? ब्रूम, बड़े ऊ की मात्रा लगती है, ब्रूम, ब्रूम मतलब झाड़ू। और स्पून, स्पून मतलब चम्मच। अब आ जाइए पी पे। पी के दो साउंड मैंने आपको बताया था शुरुआत में, एक फ साउंड भी आता है जब पी के साथ एच लग जाता है। जनरली पी का साउंड होता है प, जैसे कि पेन या फिर पेंट। लेकिन जो इसका फ साउंड होता है, फ, ये साउंड कैसा होता है? ये साउंड देखिए, एफ, एफ का साउंड कैसा था जिसमें ऊपर के दांत नीचे के लिप पे टच हो रहे थे, फ, फ। लेकिन ये जो साउंड है ये है फ, फ, यानी कि आप अपने दोनों होठों को मिला लो और फिर बोलो फ, फ। तो ये है फोन, फोन, फोन नहीं, फोन, फ नहीं, फोन, फोन और फोटो। अच्छा, एक एग्जाम्पल आपको देता हूं, जैसे एक सॉन्ग है, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा। आप गूगल में सर्च करिएगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा। अगर आप ध्यान देंगे तो ये सॉन्ग का जो टाइटल आपके सामने आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा। देखिए, मैं फिर पी एच आई आर, ऐसे नहीं लिखा होगा एफ आई आर, तो ये फिर नहीं है, फिर जहां पर ऊपर के दांत नीचे के लिप पे टच हो, फिर नहीं है, ये क्या है? फिर, मैं फिर, फिर, फ, फ, पूरा फ का साउंड आता है। इसीलिए जब सिंगर गाता हुआ आप सुनेंगे तो वो गाएगा भी इस तरह से, मैं फिर, मैं फिर, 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 फ, ठीक है। वहां पर आपको एफ आई आर नहीं दिखेगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। जनरली फ का साउंड इतना ज़्यादा आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं जब कोई बोलता है, इसीलिए इसको इतना महत्व नहीं दिया जाता। लेकिन चूंकि मैं आपको phonic sounds के बारे में बता रहा हूं तो मेरा फर्ज है कि मैं आपको डिटेल में सब कुछ बताऊं। अच्छा, पी की बात हो गई, अब आ जाते हैं क्यू पे। क्यू का साउंड तो क्वा का साउंड आता है, क्वा, जैसे क्वीन, क्वा, अक्वायर, क्वा, है ना, ये सिंपल है। आर का साउंड र का साउंड है, रेस्ट आराम करना, रिवेंज र, रिवेंज का मतलब होता है बदला लेना। अब बात करते हैं एस की। एस बड़ा इंटरेस्टिंग है और बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं। एस के चार अलग-अलग, वैसे दो ही साउंड है, एक तो है सरिता वाला स, सीटी वाला, सीटी स, जिसमें आपके दोनों दांत लगभग मिल जाते हैं और फिर बाहर की तरफ आवाज आ रही है सी टी, स, सरिता वाला स। और दूसरा जो साउंड है वो है श। श, ये कैसा साउंड है? जैसे मान लीजिए कि आप अपनी जीभ को, अपनी टंग को ऊपर वाले तालू की तरफ ऐसे, ये ऊपर वाला जो पैलेट है, इसे पैलेट कहते हैं, तालू कहते हैं, उसकी तरफ घुमा लें और फिर बाहर की तरफ हवा निकालें, श, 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 ऊपर की तरफ जीभ हो गई और श, श, जैसे हम बच्चों को बोलते हैं श, श, तो ये श, श वाला साउंड है श, शलगम वाला, ठीक है। और स, स से सरिता, सरिता वाला जो साउंड है वो क्या है? सी, सी मतलब देखना, सलाइन, सलाइन मतलब खारा, जैसे खारा पानी, सलाइन। सेवन, स, स का साउंड आ रहा है। अच्छा, श के साउंड में क्या होता है? जैसे शी, अच्छा ये क्या है? ये है शी। कई स्टूडेंट क्या करते हैं, इसको और इसको एक जैसा प्रोनाउंस करते हैं। सी, ये सीटी वाला सी है, सरिता वाला स है, स, सी, स, ये आवाज आ रही है। और ये है श, श, ऊपर की तरफ, श, जीभ ऊपर की तरफ, श। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसे बोलना है आपको she, she, she is beautiful, she is beautiful, she, she. और ये है see, see that, see that, see, ये वाला, ठीक है। तो ये जो श है, श, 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 ये है शाइन, शिप। अच्छा देखिए, ये है शिप, शिप मतलब होता है जहाज, ज हा ज, ये ज है, ये ज है। अभी मैं इसके बारे में जेड में आपको बताऊंगा, लेकिन पॉइंट ये है कि अगर आप शिप को, शिप को अगर आप सिप कह देंगे, सिप, तो सिप तो एस आई पी सिप होता है, जिसका मतलब होता है हल्के हल्के चुस्की लेके पीना, है ना। तो अगर आपने सिप कह दिया, सिप, तो ये गलत हो जाएगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये है शिप। जहां भी एस एच आया वो है शलगम वाला श, और एस के साथ यू लग करके आता है और तब भी साउंड आता है श का, शलगम वाला श। कैसे? शुगर, शुगर मतलब चीनी। ये शुगर नहीं है, ये क्या है?
शुगर। यहां पर आप देख रहे हैं ना, ये शलगम वाला श है। उसी तरह से श्योर, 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 श, श्योर। और ये है एंश्योर, एंश्योर मतलब सुनिश्चित करना। और जहां भी टी आई ओ एन आप देखें तुरंत समझ जाइए वहां पर शलगम वाला श है। Introduction, शन, nation, T I O N, nation, introduction, location. तो इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जहां भी देखिए एस एच, श श श श बोलने की प्रैक्टिस करें, एस यू के साथ भी और टी आई ओ एन के साथ भी। ठीक है, अब मूव करते हैं टी पे। टी का साउंड तो सिंपली ट का साउंड होता है, जैसे टमाटो, ट ट, टमाटो। कई स्टूडेंट्स टोमेटो कहते हैं टमाटर के लिए, टोमेटो, टोमेटो नहीं टमाटो। ट, यहां पर ओ का साउंड अ का साउंड है और यहां पर ओ का साउंड ओ का साउंड है। टमाटो, टॉल, ट, ट का साउंड आ रहा है। ठीक है, हाँ, अगर कोई आपसे ये पूछ ले कि यहां पर ए का साउंड क्या है, तो आप देखिए टॉल, ओ, तो ओ का साउंड है, ए का साउंड, लेकिन टी का साउंड क्या है, ट का साउंड। अच्छा, यू एक वॉवल है, इसके चार साउंड हैं, उ, छोटा उ, अ, यो, यू। फुल, उ, छोटा उ, फुल, पुश, पुश मतलब धक्का मारना, अ, सन, अ साउंड, अर्जेंट, अ साउंड, क्योर, क्योर मतलब इलाज करना, क्योर, यो साउंड, क्यो, यो, अल्योर, अल्योर मतलब ललचाना, लुभाना, allure, यो sound, university, you, university, use, you का साउंड। अब आ जाते हैं वी और डब्ल्यू पे। लिखने में तो देखो दोनों सेम लिखे हुए हैं, वो लग रहा है वो, लेकिन बोलने में फर्क है। बोलने में क्या फर्क है? ये जो है व, इसमें ऊपर वाले दांत जो फ्रंट टीथ हैं, जो कि अपर टीथ हैं, ऊपर वाले दांत ये नीचे वाले लिप को टच करते हैं, व, व, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही जैसे एफ में किया था, एफ ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप को टच करते हैं, तो यह है वी, वो था एफ। आप देख रहे हैं दोनों में ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप को टच कर रहे हैं, इसीलिए मैंने लिखा है अपर टीथ बॉटम लिप। तो एक तरह से हिंट है ये, आप एफ में भी इसे लिख सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, वेरीफाई। अब देखिए वेरीफाई, ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप को टच कर रहे हैं, verify, verification, value, value, वे, ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप को। अब यहां देखिए डब्ल्यू के केस में मैंने क्या लिखा है, राउंड लिप्स।
अब देखिए यहां पर लिखा तो वही है, ऐसा लगेगा वह, लेकिन बोलने का तरीका क्या होता है, आप होठों को ना गोल सा कर देते हैं, राउंड सा कर देते हैं। कैसे? वेल, वेल, विंडो, खिड़की को क्या कहते हैं? विंडो, विंडो। बहुत सिंपल है। अभी आपको लगेगा कि मैं थोड़ा सा कॉन्शियस तो नहीं हो रहा हूं इस चीज को लेके, ऐसा नहीं है। जब हम बोलते हैं कैसे बोलते हैं, what are you doing, what are you doing, what, वो गोल कर देते हैं हम, राउंड कर देते हैं लिप्स को। What, where, why, why, why नहीं, वाई, what, what नहीं। देखिए व्हाट बोलूंगा तो वो तो वी वाला आ जाएगा, ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप को, what, what नहीं, what. तभी तो इसका जो साउंड आता है कुछ ऐसा सा आता है, आप कभी ध्यान दीजिएगा, what, वो, वो, क्योंकि दोनों होंठ बिल्कुल गोल हो रखे, what, what. और सेम यही होता है फोन में, फोन, फोटो, फोन, फोटो, फो, गोल हो जाता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है वी और डब्ल्यू में। लिखने में दोनों व हैं, लेकिन ये है व और ये है व। अब बात करते हैं एक्स वाई जेड की। एक्स का साउंड तो आधा का स, कस, कस, बॉक्स, एक्स्ट्रा, बॉक्स, कस, एक्स्ट्रा, इस तरह का साउंड आता है। एक साउंड तो ये हो गया। और दूसरा साउंड आता है ज, ज, ये है ज, ये ज नहीं है, ये ध्यान रहे, ज नहीं है, ज के नीचे एक बिंदु है, ये है ज। तो देखिए जो पहला वाला ज होता है, जैसे जग, जो जे था, जे, जे से बना था, वो तो होता है ज, हम सब बोलना जानते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ज बोलना नहीं जानते हैं। ज, ये कुछ ऐसी आवाज है, ज, ज। देखिए जब आपके दोनों दांत, आप अपने दोनों दांतों को थोड़ा सा मिला लीजिए ऐसे, ज, ज, और बाहर की तरफ हवा निकालिए, ज, ज, गजल। देखिए बहुत सारे वर्ड होते हैं ऐसे, जैसे मैं एक बार लिख लेता हूं थोड़ा आपकी नॉलेज के लिए। कभी भी देखिएगा गजल में ज के नीचे बिंदु होता है, ऐसा नहीं होगा कि बिंदु नहीं होगा। ये गजल नहीं है, गजल, गजल नहीं, गजल, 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 और इसीलिए स्पेलिंग में जेड होता है। या फिर जैसे मान लीजिए जहाज, ये है ज, जग वाला ज, जे वाला, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ज के नीचे बिंदु, ज, जहाज। देखिए जहाज, जहाज, ज हा ज, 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 जहाज। तो ये जो है ना, इसे पहचानना है बहुत इंपॉर्टेंट। तो एक्स का एक साउंड ऐसे आता है, देखिए एग्जाम्पल कैसे लिखा जाता है, इसको लिख के दिखाते हैं। एग्जाम्पल।
यहां पर ज के नीचे आप बिंदु देख रहे हैं। Example, example, give me an example please, example, example. Practice से आएगा, जिनको नहीं आता है उनको प्रैक्टिस से आएगा। जीरोक्स कैसे लिखा जाएगा इसको अगर मैं लिख लूं तो? जीरोक्स, जी रॉक्स, रॉक्स आधा ये क स। तो आप देख रहे हैं ये वाला जो एक्स का साउंड है इस वाले का, इसका साउंड तो ये वाला है, जबकि इसका साउंड कैसा है, ये वाला, ठीक है। अच्छा, य का साउंड बहुत सिंपल है, ये वाई का साउंड य का साउंड आता है, येल, येल मतलब चिल्लाना, योक, तो येल हो योक हो दोनों में य का साउंड आ रहा है, ये तो सिंपल है। अब आ जाते हैं जेड पे। जेड का साउंड हमेशा ज, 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 जो मैंने यहां पर आपको बताया सेम। और इसे आप कभी जेड मत कहिए, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, Z बोल देते हैं ना कई स्टूडेंट्स, जेड, जेड नहीं होता है, क्या होता है ये जेड। इसमें ज के नीचे क्या होगा, एक बिंदु, इसीलिए ये है जू। जू मतलब चिड़ियाघर। तो जैसे आप किसी को कहते हैं कि मैं जू जा रहा हूं, जू नहीं जा रहा हूं, मैं जू जा रहा हूं, जू, जू। ये है जेब्रा, जेब्रा जो एक जानवर होता है, एक एनिमल होता है। और जूम मीटिंग, जूम मीटिंग करते हैं हम, जूम मीटिंग नहीं, जूम, ज नहीं, जूम, जूम, ठीक है। तो ऐसे सभी वर्ड्स जहां पर जेड आया इन सब में ज होगा, ज, ज नहीं होगा, एक बात तो ये। और जहां भी एस, एस का साउंड, जहां भी कहीं एस का साउंड अगर ज का साउंड हुआ तो वो भी हमेशा क्या होगा, ज। जैसे कि नॉइज में यहां पर ज, ज, नॉइज, नॉ इज, नॉइज। अरे आप इतना नॉइज क्यों कर रहे हैं, नॉइज, नॉइज, नॉइज नहीं, नॉइज। और इसीलिए देखिए इज, इ, ज, ज, इज, इज नहीं, ही इज माय फ्रेंड नहीं, ही इज ज माय फ्रेंड। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुछ वर्ड्स लेते हैं जिनमें हम गलतियां करते हैं। सबसे पहला वर्ड, ये इज नहीं है, इज, इज नहीं, इज।
ये वाज नहीं है, वाज। कई स्टूडेंट्स कहते हैं वाज, ही वाज, वाज नहीं। पहली बात तो वा नहीं, वॉ। He was, he was going there, was. ये म्यूजिक, म्यूजिक नहीं है, ये है म्यूजिक, जिक। ये है बिजी, बिजी नहीं, बिजी। ये है, अच्छा कई स्टूडेंट्स कहते हैं ऑलवेज, ऑलवेज नहीं, ऑल, ऑ का साउंड है ए का यहां पर, ऑलवेज। ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। नॉइज, ज, ज साउंड, ये मैंने अभी बताया आपको। जूम, जूम, जूम नहीं, मैं जूम मीटिंग में था, जूम नहीं, जूम। हैज, हैज नहीं, has, has. He has a pen, he has a pen. ये भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। देखिए लगभग सभी चीजें बताई हैं आपको मैंने। एग्जाम्पल, अच्छा मैंने अभी क्या कहा आपसे, लगभग सभी चीजें बताई हैं मैंने आपको, सभी चीजें, चीजें, ज, वहां चीजें नहीं, चीजें, चीजें नहीं बताई मैंने आपको, चीजें बताई हैं, चीजें, चीजें, ठीक है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल या एग्जाम्पल भी कहते हैं, एग्जाम्पल आ, ये ये क्या है? कई स्टूडेंट्स गलती करते हैं, ई लगा देते हैं, ई, स्कूल, स्कूल नहीं, स्कूल, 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 स से ही शुरू होगा, स्कूल, स्माइल, स्टाइल। जैसे ये देखिए, इसे स्माइल नहीं कहना है, स्माइल, ये स्माइल नहीं है, ये क्या है? स्माइल, स्माइल। तो ये school, smile, speak. I want to speak English, I want to speak, speak, speak नहीं। ये मिस्टेक कई स्टूडेंट्स करते हैं, ई नहीं लगाना है। अब आ जाइए इस वर्ड पे। मेरे दो फ्रेंड्स हैं, वो दोनों मध्य प्रदेश से हैं, और वो दोनों के दोनों में एक चीज मैंने कॉमन देखी कि वो कहते हैं my name, my name is name, name नहीं, नेम, ने म, ने, ए, नेम, गेम, फेम, फेम मतलब क्या होता है? प्रसिद्धि, फेम। अच्छा यहां पर देखिए फेम, मैं जब कह रहा हूं फेम, फेम, फ, ऊपर के दांत नीचे वाले लिप पे आ रहे हैं, टच हो रहे हैं, फेम, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। आगे मूव करते हैं। ये वाटर नहीं है, पानी, वाटर नहीं, ये क्या है? वाटर, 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 वाटर। ये क्या है? वाक नहीं है, मैं वॉकिंग करने नहीं जा रहा हूं, मैं वॉक करने जा रहा हूं, वॉकिंग, वॉक। ये है वेरी। अच्छा कई स्टूडेंट्स इसको वेरी कह देते, वेरी, वे, वे नहीं, मतलब वे नहीं, ये है वे, तो वे, वे नहीं है। और ये जो वेरी है, वेरी में भी आप देखिए वे, वी साउंड है ना, वेरी, ऊपर के दांत नीचे वाले लिप पे टच होते हैं। नेक्स्ट मैंने आपको बताया एस के साथ में यू आया तो इसे कैसे प्रोनाउंस करेंगे? शुगर, शुगर नहीं, शुगर, श्योर, श्योर। अच्छा ये जो दिल, दिल को हम हार्ट कहते हैं, हर्ट नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं? हार्ट। इसे कई स्टूडेंट्स क्या कह देते हैं? हर्ट, हर्ट नहीं, वो तो अलग वर्ड है, वो तो है H U R T. Hurt मतलब चोट पहुंचाना या दुख देना, उसे हर्ट कहते हैं। ये होता है हार्ट। ये है पटैटो, पोटैटो नहीं, पटैटो, पटैटो, पटैटो मतलब आलू। टमेटो, टमेटो मतलब टमाटर, टमेटो। हमेशा समझिए कि यहां पर टो है तो टमेटो, टो बोलना है, टमेटो नहीं, ठीक है। टो के ऊपर तो इस तरह से होता, टमेटो नहीं, टमेटो, टमेटो, ट मैं, मैं, मैं टो। अच्छा ये क्या है? प्रोजेक्ट नहीं, project, pro, project, project, project. Also, कई लोग इसे आल्सो कह देते हैं, आल्सो नहीं, क्या कहना है? ऑल्सो, ओ। ये क्या है? F O R T Y. और ये क्या है? क्या ये फोर्टी है? फोर्टी, फोर्टी ऐसा होगा ये? नहीं, कैसा होगा ये? फोर्टी, फॉ, फॉ, फोर्टी। र का साउंड तो बहुत हल्का है, र का साउंड, लेकिन ऐसे नहीं बोलना है फोर्टी, फोर्टी नहीं बोलना है, फोर्टी, फॉ, फॉ। और ये, ये है फोर्टीन, फोर्टीन। अच्छा, र के साउंड को तो आप लगभग भूल ही जाइए, इसे तो भूल ही जाइए आप। फोर्टी, फोर्टी और फोर्टीन, फोर्टीन, र तो साइलेंट ही है। ओनली, इसे कई स्टूडेंट्स ऐसे कह देते हैं ओनली, ओ, ओ, ओनली नहीं, ओनली नहीं, ओनली, ओ, ओ, ओनली। इसे कैसे कहते हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन, चन, ये च जरूर बोलना है। क्वेश्चन, क्वेश्चन। अच्छा, मैंने अभी आपसे क्या कहा, जरूर बोलना है, जरूर। यहीं पे लिख लेता हूं, जरूर। आप मेरे घर जरूर आना, आप मेरे घर जरूर आना, आप मेरे घर जरूर आना नहीं, ज नहीं, ज, जरूर आना। तो ये आप जब आप हिंदी भी बोलते हैं तो अपनी हिंदी को भी सही करिए। ये क्या है, रेस्टोरेंट नहीं, ये है रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट। अच्छा, कुछ और वर्ड्स लेते हैं। ये हिज नहीं है, his, his pen is there, his नहीं, his, his pen is there. Is भी इज, इज और his. Tuesday, ट्यूज, Tuesday, Tuesday. Wednesday, Wednes, Wednesday, Wednesday. She, she. Relation, relation मतलब क्या होता है, रिश्ता। रिलेशन, कई स्टूडेंट्स कहते हैं रिलेशन, रिलेशन नहीं, रिलेशन। टावल, टॉवल भी कह देते हैं, टावल भी कह देते हैं, टॉवल भी कह देते हैं, दोनों तरीके से बोला जाता है। टावल मतलब तौलिया। इसे आप बिकॉज भी कह सकते हैं, बिकॉज, बिकॉज, या तो बिकॉज या फिर बिकॉज, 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 बिकॉज या बिकॉज। देखिए, जो घर में आप चादर बिछाते हैं बेड पे, उसे बेडशीट कहते हैं। बेड शीट, इसे सीट नहीं कहना, सीट, सीट नहीं, सीट तो वो होता है S E A T, seat, कि इस सीट में आप बैठ जाइए, वो सीट है। ये तो शीट है, शीट, बेड शीट। अच्छा, इसे गिलास नहीं कहना है आपसे, पिछले वीडियो में बताया था मैंने आपको, सॉरी गिलास नहीं, इसे क्या कहना है, ग्लास, ग्लास, ये, ये वाला वर्ड ग्लास, ठीक है। Next word.
ब्रेकफास्ट, फास्ट नहीं, ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर। ये लीव है, ये लिव नहीं है, ये लिव नहीं है, ये क्या है? लीव। लीव मतलब छुट्टी या निकल जाना, लीव। और ये जो लिव होता है ये तो एल आई वी ई होता है, ये नहीं है। अच्छा, इसे कई स्टूडेंट्स कहते हैं एक्रॉस, एक्रॉस नहीं, across, across. Next, relative, relative, relative. इसे रिलेटिव नहीं कहना, रिलेटिव, री नहीं, रे, रिलेटिव। ये इक्वल नहीं है, ये इक्वल नहीं है, ये क्या है? इक्वल, बड़े ई की मात्रा, ई, इक्वल। इसे कई बार अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड नहीं, अंडरस्टैंड। र को तो आप साइलेंट ही मान लीजिए। अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड मतलब समझना। ये है सोशल, जैसे हम कहें social media, social media, social, social. तो ये पहला वाला है सरिता वाला स और ये वाला है शलगम वाला स। और गलती क्या कर देते हैं स्टूडेंट्स, कई स्टूडेंट करते हैं, इसे बोलते हैं सोशल, सोशल मीडिया, सोशल नहीं, सोशल, सोशल, सोशल मीडिया। ये है आईज। मैंने आपको बताया जब भी एस का साउंड ज का साउंड आए तो ज को नहीं ज को बोलेंगे आप, ज, आईज। यहां पर भी देखिए एस का साउंड ज का आ रहा है, नोज, नोज। ये है ऑपोजिट, ऑ, ऑपोजिट, जिट। यहां पर भी एस का साउंड ज का साउंड है, ऑपोजिट, अपोजिट नहीं, ऑपोजिट, अपोजिट नहीं, अ नहीं, ओ। पनिशमेंट, पनिशमेंट, ठीक है। प्रेपोजिशन, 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 प्रेपोजिशन। यहां पर आप देख रहे हैं टी आई ओ एन, तो शन, शलगम वाला श। परमानेंट, परमानेंट नहीं, परमानेंट।
ऐसा समझो जैसे प को थोड़ा सा रोका गया, परमानेंट, परमानेंट। यह है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट नहीं या गवर्नमेंट नहीं। कई स्टूडेंट्स कहते हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट नहीं, government, government, government school, government. ये क्या है? डज। कई स्टूडेंट्स कहते हैं does, he does not go, does नहीं, ज। अगर आप ये गलती करते हैं तो इसे आपको सुधारना है। ये जो वर्ड है ये विन की, विन मतलब जीतना, डब्ल्यू आई एन, विन की सेकंड फॉर्म है, ये थर्ड फॉर्म है, इसे कहते हैं वन। अच्छा, बस फर्क ये है कि इसे डब्ल्यू है ना, तो आप अपने होठों को राउंड कर दें, one. He won the match, he won the match, W वो वन, तो वन कहते हैं इसे, वॉन नहीं कहना, वॉन, वन, वन मतलब जीता, सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म। अच्छा, ये ईयर नहीं है, ईयर ऐसा नहीं है, ये ई का साउंड नहीं है, वाई का, किसका साउंड है? य का sound, year, three years, three years, years, three years नहीं, ईयर्स, ईयर्स, य, ई, ईयर्स। नेवर, नेवर। ये है डेज, डे, ज, एस का साउंड, ज का साउंड। ये मैंने आपको पहले ही बताया। ये क्या है? माय, इसे माई नहीं कहना, माय, ऐसे नहीं कहना इसको, माई, माई नहीं, माय। और ये क्या है? योर, योर। इसे यूअर कहने से बजाय आप कहिए योर। अब ये है आपका homework, record your voice and send to. ये क्या है? वॉइस, वॉइस। और कौन सा वाला वो है यहां पर? जिसमें कि वी है। वी का मतलब ऊपर वाले दांत नीचे वाले लिप पे टच कर रहे हैं। वॉइस, वॉइस, ये वॉइस नहीं है, वॉइस है ना, वॉइस, वॉइस मतलब आवाज। अपनी आवाज रिकॉर्ड करिए एंड सेंड टू, और भेजिए इंग्लिश वाले one two at gmail dot com, email I D पे भेजिएगा, मैं चेक करूंगा, फीडबैक भी दूंगा, ठीक है। सेंटेंस आपके सामने क्या है, देखिए पूरा एक लंबा सा सेंटेंस है, देखिए क्या लिखा हुआ है। She doesn't know, she, इसे ऐसे ही बोलना है। डज और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन डज, डज तो ये होता है और ये कॉन्ट्रैक्शन है डजंट, लेकिन डजंट के बजाय आप क्या बोलिए, आप बोलिए डजन। एडवांस इंग्लिश में ऐसे बोला जाता है। She doesn't know, इसे नो नहीं बोल देना, नो how, how to, speak, इसे आप स्पीक नहीं बोलेंगे, ई स्पीक, ई नहीं लगा देंगे शुरुआत में, इवन अ सिंगल, सिंगल ये तो बहुत सिंपल है, सिंगल सेंटेंस, सेंटेंस ऑफ, ये भी सिंपल है, इंग्लिश टुडे, इंग्लिश, इंग्लिश, इसे स नहीं कहना है, इसे स नहीं कहना है, इसे क्या कहना है, English, English today, today. She doesn't know how to speak even a single sentence of English today, but, but she is, यहां पर ज बोलना, ज, is, ये क्या है, श्योर। देखिए सारे वर्ड आज कवर में, sure, sure and optimistic. Optimistic का मतलब होता है आशावादी, आशावादी। देखिए मैंने कहा आशावादी, मैंने ये नहीं कहा आशावादी, आशा नहीं, आशा। Optimistic, optimistic to learn this language. यहां पर मैंने क्या कहा, ज, ये लैंग्वेज नहीं है, लैंग्वेज, ज नहीं, ये तो जी है, तो language, language within only, इसे ओ कहना, ओ, ओ मत कहना, ओनली थ्री मंथ्स, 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 ऐसे मंथ्स, ठीक है। She doesn't know how to speak even a single sentence of English today, but she's sure and optimistic to learn this language within only 3 months. Guys, इसको पहले तो अपनी pronunciation को सुधारना, जिस भी वर्ड में आप कंफ्यूज थे उसको ठीक करना। मैंने क्या कहा आपसे, कंफ्यूज थे, कंफ्यूज, कंफ्यूज, कंफ्यूज नहीं, कंफ्यूज, ज, ज, ठीक है। तो आपकी हिंदी भी जो निकल रही है ना मुंह से, वो बिल्कुल सही निकलनी चाहिए। तो मैं चाहता हूं इस पूरे सेंटेंस को इसी स्पीड में सही तरीके से बोलिए और मुझे भेजिए इंग्लिश वाले one two at gmail dot com पे। फिलहाल आज के लिए यहीं तक, और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो कम से कम एक व्हाट्सएप या फेसबुक ग्रुप में आप वीडियो को शेयर ज़रूर करा करिए और वीडियो को पूरा देखा करिए। किसी भी वीडियो को एक दो मिनट तीन मिनट तक देख करके ख़त्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको ये नहीं पता कि उस पूरी वीडियो में कहाँ पर क्या ऐसी चीज़ आपको मिल जाए जो आपका नॉलेज इंप्रूव करे, आपकी इंग्लिश को इंप्रूव करे।
वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा कि इस वीडियो से आपको क्या-क्या चीज़ें सीखने को मिली हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, आज के लिए यहीं तक। Thank you so much for watching this video guys, take care, good bye.